कि आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है मार्केटिंग मेनेजमेंट और जो तुम्हें चार्ट दिए गए है इस पैसे हर वो चीज काटी जा चुकी है जो बोर्ड में हटा दी गई है यह निकि यह तुम्हारा फाइनल चार्ट है, जो तुम्हें चार्टना है, हाँ जी, तो सबसे पहले मैं आज वो स्टार्ट करूँगा, जिस पे हमने कभी फोकस जादा नहीं किया है, इस चैप्टर में especially, और वो है पहला पेज, जिसके अंदर विंक्स कवर की है, हमने पहले पेज के अंदर, functions, philosophies, और तीसरा क्या, यह बत्तिमीज हो गई है, कोई बात नहीं, functions यह यह भी, पहला क्या है, characteristics, दूफरा क्या है हमारा, philosophies और तीसरी क्या है, marketing के क्या, functions, अब एक ज़रूरी चीज़ पहले में start लेके आता हूं, functions के साथ, हाँ, मैं functions के साथ start करता हूं, क्योंकि हम लोग अलड़ी पढ़ चुके हैं, अगर हमने चैप्टर नहीं किया होता, तो मैं सीधे यहाँ पर नहीं आता, और अभी यहाँ इसलिए आ रहा हूं कि यह important है, क्यो है important ही समझते हैं, इस समय मैं इसको important इसलिए बोल रहा हूं कि जब functions आते हैं, तो step बोलता है, बता इसके बाद क्या होगा, क्या पूछता है इसके, बात क्या होगा, तो इसको ना हम कुछ इस तरह से बाटने जा रहे हैं, दो एक तो line, यहाँ catch दो line, एक line यहाँ catch दो, इसमें कितने point बिले तुम्हें, दो, catch दी, next line तुम यहाँ catch दो, point number 7 के बाद, और यहाँ दो कितने point इसके बन रहे हैं, कितने बने, 5, यहाँ लिख दो 5, फिर, एक single line, catch दो, 1, फिर, प्रमोशन पर, है, अभी क्या मैंने numbers के डाले, 2, 5, 1, 1, और 3, अब ध्यान देने यह process है, यह बतलब यह पूरा function है, step by step, ऐसे ही इस function को perform किया जाता है, step by step, इस function को ऐसे ही perform किया जाता है, यह sequence है, इस sequence को हम तोड़ नहीं सकते हैं, क्या है यह sequence समझते हैं, सबसे पहले तो हम अगर इन चारों पीस को देखते हैं, तो यहाँ पर हमने पहले क्या लिया है, product, जा तो हम पहले भी product की पढ़ते थे, उसके बाद लिया है price, हाँ तो हम product के बाद price भी पढ़कर आए है, तो उसके बाद दिया हुआ है क्या promotion, और last में दिया है क्या place, अब हम समझेंगे इन सब चीजों को, इन चारो पी से पहले ये, दो important task, marketing के functions perform करने हैं, marketing कैसे करनी है, तो सबसे पहला point, जो सबसे आज ज़रूरी होता है, सुनो, मैं तो बताया होगा, जो Indian companies है, प्रता एक जो, जिसको marketing नहीं पता, वो normally क्या करता है, पहले उसका सपना आता है, कि मुझे बनाना है क्यों product, product बनाता है, उसको step by step चारो पीस पे काम करता है, लेकिन Americans जो होते हैं, capitalist country वाले, वो इस process को follow करते है, ये process क्या है, और य लिखी हुई है, कैसे लिखी हुई है, तुम्हे याद है, 11th class की business study भी तुम पढ़कर आया थे, क्या, क्या पढ़कर आया थे, तुम पढ़कर आया थे, formation of company, वह तो मैं बताया गया था, एक idea जो बदल दे तुम्हारी जो दुनिया, वो idea क्या था, कुछ product बनाने का, क्या प्रोडक्ट बनाने का, क्या वो idea आते हैं, तुम्हे प्रोडक्ट बनाना स्टार्ट कर दिया था, क्या, क्या किया था, पहला काम, information gather की थी, और analyze किया था, क्या, market, क्या जो product मैं बनाना चाहता हूँ, उसकी demand market में होईगी, या नहीं होईगी, क्या बोला गया इसको, product सीज नहीं बन जाता, पहले research होती है, क्या बोलते है, information gather करो, और उसकी क्या गरो, उसके analysis करो, उसके market की, क्या, इस चीज की demand market में होईगी, तो जो तुम्हारे पासने भी idea आया था, जिसको लेके, तुम information gather कर रहे हो, तुम्हें क्या check करना है, उसके इंदर, तुम्हें check करना है SWOT analysis, यह sort analysis क्या कहता है, अपने product जो तुम बनाना चा रहे हो, उसकी strength क्या है, उसकी weakness क्या है, उसके सामने opportunities क्या आ सकती है, और क्या क्या आ सकते है, threat, तो information को gather करके, market को समझ दे की कोशिश कर रहे हैं, कि हमारा product अगर इसको हम बनाते हैं, और यह बना नहीं है, क्या बोल हैं, तो इसमें क्या strength, weakness, opportunity और threat होईगी, क्या बोलते हैं इसको gather करना, क्या चीज, information और उसको क्या करना, analysis करना, तो हुआ क्या, तुम दे सारे analysis किये, analysis करने के बाद अगर तुम्हें यह सारे के सारे favorable लगते हैं, अगर तुम्हें लगती हैं, यह अच्छी opportunity है, तो तुम क क्या करोगे, marketing करने की planning करोगे, क्या करोगे, मैं तुम्हें इसको दूफी तरह से दिखाता हूँ, आप ए planning chapter पढ़ा तो तुम लोगों ने, process पड़ी थी, पहला क्या था setting objective, objective कहा सेट हो रहे हैं, पहले point से, क्या, information gather करो, और objective set करो, हाँ यह चाहिए, then after क्या करना था, क्य प्लैनिंग, सब कुछ हो गया है, planning, अब क्या होगए, marketing की planning करनी है, अब marketing की planning में क्या बोल रहे है, marketing की objective set होने चाहिए, कि marketing क्यों करनी है, marketing की क्या बोल रहे है, objectives, of the organization can be achieved, यह नहीं, marketing इस तरह से करनी है, कि हमारे objective क्यों हो सके, achieve, अच्या अब यह objective क्या है, यह बताओ कर कि हम के रहें कुछ भी हो सकते हैं क्या ये philosophy हो सकती है हाई अग्दम कि मेरा टार्गेट है इन philosophies के वेजे प्रोफिट को आना क्या है थोड़े बार पढ़ेंगे फिलाल भी में मैं नहीं आरहा हूँ अभी हम सिंपल बात कर प्लैन करो कि कैसे माकणी करनी है अब देखो यह कहानी याद करने का बहुँ सिंपल तरीका है क्या अभी तक नहीं बना था सबसे पहले हम क्या करेंगे प्रोड़क्ट को डिजाइन करेंगे और डिजाइन है तो उसका डेवलप्मेंट करेंगे मैं क्या बोल रहा हूं यह step by step same step follow किया आते हैं इसको आगे पीछे नहीं कर सकते हैं तो हमने क्या बोला product को design करना and making the product attractive to the target customer के accordingly क्या करना आपको product को design करना पड़ेगा बतायो साब product तुमने design कर लिया ठीक है for example हम बात करें कोई mobile company क्या single एक product बनाती है नहीं गरीबों के लिए अलग अमीरों के लिए अलग बोले तो क्या product design होने के बाद standardization and grading करनी होती है अचा what is standardization predetermined specification uniformity लेकर आना and consistency in the output यह बताओ यह mobile जो है एक लाख mobile बन रहे है लेकिन एकी तरह से कोई defect नहीं आ रहा समेगी एक की design के बन रहे है इसका मतलब यह क्या है इसका एक standard है अभी इसके अंदर single camera है दूसरा mobile बन रहा है अलग grade का जिसके अंदर 3-4 camera लगे हुए मतलब हम क्या बोल रहे है इस standardization क्या कहता है predefined yet predetermined specification जिस तरह का मैं product चाहता हूँ जिस तरह का मैं product चाहता हूँ uniformity के साथ मुझे वो चीज़ लेकर यह प्रोड्यूस करनी पड़ेगी and grading process of classification of product एक A grade का है B grade का है C grade का है into different groups basis of characteristics such as quality size etc simple सा point बोल रहा है यह standardization and grading का मतलब क्या हूँ जो product बना लिया गया है वो अमीरों गरीबों के accordingly क्या बाते आते हैं उसके grading कियाती है कि कौंसा सस्ता होगा कौंसा महगा कौंसा और महगा होएगा कितने पॉइंट हो चुके है यह चार पहले में क्या थे दो दूफरे में कितने थे पाच प्रोड़क्ट में कितने पॉइंट है पाच पहला क्या था प्रोड़क्ट की पहले design बनाओ उसका development करो बन गई design अब क्या करना है उसको grading करो कि यह A grade का यह B grade का यह C grade का इन्हीं standardized करो और grade करो standardized करो और अब यह तो हुआ क्या A B C तरह के mobile क्या कर दिए गए अब उन सभी की packaging करो और उनमें labeling लगाओ अब क्या करनी है प्रोड़क्ट बनके तहरो चुका है बना ही नहीं है प्रोड़क्ट का माना जाएगा बना हुआ जब तुम मार्केट में आते हो तो यह mobile प्रॉपर पैक हो की मिलता है ना विद लेवलिंग मिलता है ना तो पहले बना तो लो वह ना कस्पन को दिखाओंगे क्या एड में क्या दोगे तो हमने क्या बोला package और क् packaging कहती है designing, design करो इसको developing the package for the product, it may be innovative, labeling लगाओ, the label may vary from a simple tag to complex graphics, यहनि कुछ भी हो सकता है, एक simple tag भी हो सकता है और graphical तरीके सी भी आप इसे लगा सकते हो, अब पहला point केते थे पहले दो, जो in general थे, पहला information gather करो और analyze करो market को, दूफरा market की planning करो, planning के बाद 5 product की काम आए, पहला क्या था, product को design करो और develop करो, design हो गया, उसको grading करो, labeling दो उसकी, grading और standardization करो, grading हो गई, अब उसे packing करो और उसमें labeling लगा दो, यह दोनों पांट इखटे आएंगे, packaging करो और labeling लगा दो, अब जब product पूइते त्यार हो चुका है, अब क्या करने है उसकी branding, क्लियर है, आप क्या करने है, उसकी branding, तो, अच्छा, branding generic name से करोगे, या brand name में करोगे, what is generic name, उसका feature, camera ले लो, camera, camera क्या है, मैंने add किया, कोई किसी और का भिग गया, क्योंकि मैं गलती का कर रहा हूं, मैं generic name से add कर रहा हूं, तो generic name or to sell them in a brand name, हमारे पास option है, हम क्य जहां, कहां पो जाएंगे, brand name पर, brand name helps in creating product differentiation, इससे क्या फाइदा होता है, product differentiation होता है, अगर मैं अपना product define, दो चीज़ फाइदे होते हैं, इसके branding के, एक तो product का differentiation होता है, और दूसरा identification होता है, मैं अपने product को differentiate करना चाहता हूं, और तुम्हारे लिए easy करना चाहता हूं, कि तुम easily क्या कर सको, identify, इसका मतलब दो पॉट्ट निकल के आते हैं, branding के अंदर, branding के दो फाइदे, हमें branding के दो फाइदे, company अपना product differentiate कर पाती है, और customer identify कर पाता है, अब माल बिग गया, मतलब brand बिखने के बाद, अगर उस पर कोई problem होई तो, जिसे कहते है, after sales service, जिसे कहते ह पार्ट आफ, जब मैं mobile खरीदने जाता हूँ, तो एक साल की warranty भी तो खरीदता हूँ इसके साथ, यानि वो warranty का फ्रीद देते हैं, क्या, उसका भी पैसा mobile के price में चार्ज कर लेते हैं, यानि कि हम क्या बोल रहे हैं, हम से product खरीद के नहीं लेके आते हैं, इसकी after sales service को भी हम clinical service, whatever, सब कुछ इसके अंदर involved होता है, कितने point रो चुके हैं, पहले के दो अदूफरे, पाच, हाजी, सबसे पहले दो, general point, identify करो, information gather करो, और उसके analysis करो, marketing की analysis करो, market की, ठीक है, उसके market की planning करो, कि हम किस तर इसे marketing आएंगे, जब हम planning कर रहे होते हैं, तो हमें ये सारे 4P की पर धन देना है, फिर क्या करो, सबसे पहले अपने product को design करो, या develop करो, दूफरा, उसका standardization और grading करो, अब packaging और labeling करो, branding करो, और last, customer support service, मतला after sale service की त्यारी करो, ये सब जब इखटा होता है, तो product त्यार हो जाता है, हम ये product तो त्यार हो गया, अब क्या करनी है, उसकी price fix करनी है, price fix करते टाइम हमें, उस सारे chapters सिफ ध्यान देना, यहां पर बहुत कुछ ने लिख रहा है, हम क्या बोल रहे है, price fix करते टाइम, chapter number one, utility को ध्यान में रखो, chapter number two, law of demand, chapter number three, elasticity of demand, fourth, cost, फिर price determination, ये सब चीजों को ध्यान में रखते हुए, price determined करना चाहिए, मतलब, analyze the factors determining the price of the product and take several crucial decision आपको लेने पढ़ेंगे, अच्छा, यहां दिया हुआ है, देखो, क्या बोल रहा है, determining factors affecting, यही तो factors से जो मैं बोल रहा हूँ अभी, कौन को उसे, पहला utility का, demand का, elasticity of demand का, cost का, और competition का, उस अपको ध्यान में रखते हुए, price determined करो, चलो price determined हो गए, product पूरा त्यार ह के साथ, price decide कर लिए गए, हाँ भई, सीधा भेज़ दे भायार में क्या, और ऐसे कैसे भेज़ दोगे भई, जब demand आएगी तबी तो भिज़ोगे, उस demand को create करने के लिए, क्या करोगे पहले, promotion, क्या करोगे, अब इस promotion में तुम advertisement कर सकते हो, हाँ, personal selling कर सकते हो, हाँ, promotion कर सकत दर negative image को positive बनाने का तरीका, तो हमने क्या बोला, promotion की है, आपने इसका, the four important method of promotion, advertising, personal selling, publicity and sales promotion, public relation नहीं टला न, क्योंकि public relation, सिर्फ negative image को positive करने का तरीका है, अब, हमारा पार last पी बचा क्या, place, वहां तक पहुचाना है, कितने points है, पहला, physical distribution, क्या कहता है ये, तो तो तुम्हें, इसके लिए मैं तुम्हें वह याद दिलाना चाहूँगा, कि मैंने तुम्हें कुछ, कुछ इस तरह से कराया था, ये क्या है, फिजिकल की बातोरी, physically goods को available करवाना, point of production से कहां पर, point of sales पे, तो उसके लिए हमें क्या बत्तमीजी करनी ह है, आओ देखे, मैंने कहा था, point of sales, point of production, point of sales, हमने कहा था, इसके बीच में कौन-कौन होते हैं, wholesaler, sorry, agent, wholesaler, retailer, तब जाके customer तक सामन पहुशता है, हमने ऐसा कहा था, कि सबसे पहले, step by step चलने तो, ये order इसको process करता है, उससे पहले, time से, ये order process करेगा इसको, ये order करेगा process इसको, ये order करेगा process इसको, order processing कहते हैं, या फिर, ये directly इसको भी कर सकता है, क्या बोलते है, order processing, फिर हमने पढ़ा था, order process होने के बाद, ये क्या घड़ता है, truck पर चड़ाता है, बोलता है, क्या था, اسको transportation, फिर वो कहां पहुचाता है, वेर हाउस्टिंग में पहुँचाता है क्या था वो ट्रांस्पोटेशन और फिर सिदाव किया होती है इनवेंटरी कंट्रोल क्या होता था इनरेंटरी कंट्रोल फिर ये प्रोसेस्ष्थ दुबारा से रिपेट होने शुरूर जाते है embodi का सी order processing transportation warehousing और ध्यान देना यह दोनों मैंने पहले ही बताएं दोनों आपस में interlink थे क्यों हम order process तभी कर पाएंगे जब inventory control करेंगे अच्छा और यह order processing और inventory control और order processing कौन करेगा या तो retailer या wholesaler या इसका मदलब this is all about इन तीनों की बात हो रही है किसकी बात हो रही है इसका मतलब channel of distribution की किसकी बात हो रही है channel of distribution जो क्या करता है inventory control और order को process तो पहला point किसकी बात करेंगे दूसरा point क्या आएगा transportation और थीसरा point क्या आएगा warehousing हाबढ़ी तो पहला point हमने कहा रखा physical distribution channel of distribution की बात हो रही है और marketing intermediaries की बाद हो रही है, wholesaler, retailers, etc. To be used and physical movement of the product, including managing inventories. क्या था यह inventory control? क्या बोलते हैं इसको inventory control? लेवल of stock check करना पड़ेगा, storage देखनी पड़ेगी, सारे point यह आगा है, वैसले सके दरी. लेकिन हम दे क्या बोला? दो point cover करने इसके दरी. कॉल-कों से? और प्रोसेस से पहले क्या करना बड़ेगा? inventory, control करोगे, तभी क्या करपा होगे? order processing. अब ही, जैसे order process होगा, क्या होगा? transportation, physical movement of goods from one place to another place, geographically separated from the place, these are, it is necessary to move the, point of production से point of sale तक पहुचाने का काम होता है. लास्ट, storage की बात कर रहे है, time gap को feel करता है, production हुआ था January में, लेकिन consumption हुआ December में, एक साल तक कहा रहा वो, warehouse में. तो time gap between the production and the procurement का मतलब, उसका use of goods, इस पर ध्यान दिया जाता है. हाजी, अभी अभी हमने बोला था, क्या कहा था, केतरे point थे भीया, पहले तो दो point थे, फिर इसको हमने चार पार्ट से बाटा था, जिसके अंदर, पहले, क्या आएगा, product, फिर क्या आएगा, prize, फिर क्या आएगा, promotion, और फिर क्या आएगा, place, और इसके accordingly, हाभी, दो point उप gather करना, information, और analyze करना, market को, दूफरा, market की क्या करना, planning, अब product को design करना और develop करना, यहाँ point कितने ratio क्या है, 5, 1, 1 और 3, product को design करना और develop करना, point number 2, standardization and grading करना, packaging and labeling लगाना, branding करना, और customer support, customer support services त्यार करना, यह 5 अबर्ड हो गए, यह step by step भी चलेंगे, ठीक है न, price, में क्या, सारे pointer को cover कर लेंगे, एक ही point test में, फिर, promotion में क्या था, पहले बाद तो price में क्या बताएंगे, factors, क्या बताएंगे, factors, फिर, यहाँ पर भी क्या बताएंगे, element, यो चार factors ही बोलते हैं उसको भी, कौन कौन से थे, advertisement, personal selling, sales promotion और publicity, ऐसे ही last हमारा क्या है, place, place के लिए मैंने अभी तुम से बोला था, order, sorry, पहले inventory, inventory, control and order processing मिला कर पहला point बनाया गया, क्या, physical distribution, फिर, transportation और फिर, warehousing and storage के थूरू, वहाँ तक पहुचा जाएगा, इस तरह से हमारी marketing के सारे functions perform, हो पाएंगे, हावे clear है, हावे clear है, हावे clear है, त्यान देना, ये, वो question है, बहुत important है, लेकिन ये एक तो बहुत सारे point है, हमें हमने, last time जब तुम्हें याद करवाया था, हमाने से four piece पर focus किया था, अभी लेकि ये story है, पूरी, ये story हमें अभी पता होनी चाहिए, otherwise, question क्य आएगा, तीन function perform कर चुका है, बता अगले तीन क्या होंगे, तो तुम्हें पहचाना पड़ेगा, तीन functions cause हो चुके है, और अगले तीन cause होने है, आओ, आगे बढ़े, आगे बढ़ने के लिए, अब हमा रहे है, किस पर हमारा second toughest job, जो है क्या, क्या philosophy, क्या है ये, तुम सो हो, नहीं, बहुत बढ़े है, शांदार, आओ, आओ, हम देखते हैं, philosophy, अच्छा, philosophy होती है, सोच, ये क्या होती है, एक सोच है, किस चीज की सोच की मुझे अपना सामान, यानि मैं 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 प्रोड़क्ट बनाया है, मुझे बेजना है, लेकिन मेरी सोच क्या है, सोच का मतल मतलब, इसे क्या बोल रहे है, मेरी philosophy, मेरी philosophy क्या होईगी, क्या करने की, क्या करने की, बिजनस करने की, या marketing करने की philosophy क्या होगी, अब ही देखो, सभी पहली बात, what is marketing and what is selling, ये दो important point है, जो समझनी चाहिए हमें, selling का मतलब कोई भी चीज बेचनी है, ठीक है, बाई हुक और बाई करुक, बेचो, बाढ़ में या customer, हमारा सावन पिकना चाहिए, इसे कहते है, क्या sales, what is marketing, मेरा customer satisfied होना चीज है, आज ना खई दे, एक साल बात खई दे, लेकिन मेरा customer क्या होना चीज है, satisfied, ये दो point पहले रख रहे हैं, इनमें से wider concept क्या है, marketing, selling is very narrow concept, और ये कोई हट चुकी है, क्या, हटा दिया है, हटा दिया है, हटा दिया है, हाजी, वो हटा दिया गया है, और selling और marketing के भीच का compare था, वो चार्ज जा चुका है, अब सिर्फ philosophy बची है हमारे पास, ये क्या है, सबसे पहले हम बोल रहे है, मैंने बोला क्या है, ये क्या एक सोच, बिजन कस्टमर का satisfaction, कस्टमर का satisfaction कौन देता है, marketing, marketing क्या है, कस्टमर के satisfaction के लिए की आती है, मतलब, कस्टमर को क्या चाहिए, उसकी need के accordingly, अपने product को design करना, या फिर, अगर मैंने design कर लिया है, तो अपने customer को need realize करवाना, क्या बोलते हैं इसको marketing, फिर समझते है, marketing का main objective क्या होता है, तुम्हारा satisfaction, मुझे एक माँ बताओ, हाब एक माँ बताओ, मैंने तुम्हें साल भर पढ़ाया, मैंने 1st of April को तुम लोगों को एक service बेची थी, क्या बेची थी एक service, अब जब पूरे 9 महीने हो चुके हैं, इन 9 महीने होने के बाद, धान्त से सुनना, मैं तुम्हें तब वो sales थी, मैंने बेच दिया, अब भाड़ में जाए customer, इसे क्या बोलते है, sales, लेकिन हुआ क्या, हम उन 9 महीनों के अंदर, हमने जिस तरह से पढ़ने की कोशिश की, हमारा main motive क्या था? पैसा तो आगे जो आना था, अब क्या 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 जाए, इनका satisfaction लेवल बहुत हाई क्या जाए, और अब अगर मैं तुमसे कह रहा हूँ कि तुम्हारा satisfaction अगर जादा है, इसका मतलब ये sales नहीं है रही है, sales थो तब हुई थी, sales सिर्फ एक point of time पे होती है, उसके ब marketing, ऐसे सुना, तुम तो वो लोग हो जो पढ़ रहे हो, वो लोग जो नहीं पढ़ रहे हैं मुझसे, उनको मैंने sales थो की नहीं, लेकिन मैं चाहूँगा, क्या, कि मैं कुछ ऐसा करूँ तुम्हारे साथ, इस product को ऐसा develop करूँ, कि तुम दस लोगों को बताओ नहीं, business नहीं बताना नहीं, मैं तो किसे ऐसी बोल रहा हूँ, मैं तुम कितनों से बोल दोगे ना, कि सरगे पास जाओ, याद हो याता है, कोई नहीं मानेगा, कोई भी नहीं मानेगा, अभी रिसेंटली एक बच्चे से नहीं पूछा, वो है ना, खुशी, तुम्हारे से नहीं पूछा कि हुशी यह बताओ कि तुम्हारा तुम्हें के लगता है कि सही में याद हो जाएगा लेकिन जब याद हो गया तो क्या हो गया यह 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 क्या कर डाली पीच में कि यह क्या कर डाली मैंने वाट इस मार्केटिंग का सटिस्फेक्शन और वाट इस सेल्स बेचना आओ देखते हैं वह कंपनी जो कस्टमर की सैटिस्फेक्शन पर फोकस कर रही है उसे क्या बोलेंगे वह कर रही है के मार्केटिंग सिफ फिल्ल्सफी पर काम कर रही है वो जो सटिस्फेक्शन आफ की सैटिस्फेक्शन की बात हो रही है, is the key to the success, यह मानते होए चलता है कौन जिसका कौन सा concept हो, marketing concept, तो मैं देखा होगा, एपल अपने product को ऐसी launch नहीं करता है, exclusive करके launch कर रहा होता है, लेकिन उससे पहले वो अपने product को इतना अच्छा बनाता है, कि customer उसको उठाया तो feel हो, कि हाँ यार मैंने कुछ diamond tap के ले लिया हो, all the decisions in a firm are taken from the point of view of the customer, customer satisfaction के लिए या जब भी सब कुछ कर रहे होते हो, like identification of the market, मैं अपना product कहा है बेचू, मैं अपना product आगरा बेचता है चंडीगर, चंडीगर decision लिया, ये भी क्या थी, ये भी क्या है, marketing का part, for example, apple को पता है कि उसको अपने product को गाउँ ध्याप में आगे launch नहीं करना है, कहां launch करना है, शेहर में, बड़े शेहर में या पेइंग कैप्स्री लोगों की हो, identification करना, market का और customer का, who are, जो कि आपके target में है, ध्यान देना, product तो अभी विका भी नहीं है, बिना विके भी हम marketing कर रहे हैं, मतलब हमें कहां पहुँचना है, किस customer को satisfy करना है, अज़े बताओ, जिसने Mercedes बनाई, उसने गरीबों के लिए बने हैं, अमीरों के लिए, तो क्या उसने marketing की, हाँ, अपने target customer तक पहुँचने के लिए, जो भी efforts की जाते हैं, वो क्या है, उसने decide कि मैं rich लोगों को satisfy करूँगा, point number two, understanding need, किस की customer की customer चाता क्या है, अगर मैं उसकी need के according लिए product design कर रहा हूँ, वो भी क्या है, marketing, development of product, हावे सुनो फिर से, development का मतला product में innovation, innovation क्यों कर रहा हूँ, customer की need को satisfy करने के लिए, and the services for satisfying need to the target market, satisfying need of target market, better than the competitor, मैं competitor से अच्छा बनाऊंगा, तो obviously यह भी क्या है, आप अपने market, अपने customer को satisfy करने की कोशिश कर रहे हो, doing all this, सब कुछ करना है with profit, यह भी क्या है आपकी marketing, महगा बेशने भी क्या होता है, marketing, सस्ता बेशने भी क्या होता है, लेकिन अंतर क्या है, सस्ता बेशने वाला अमीर आपमी की need को satisfy कर रहा है, और महगा बेशने वाला, अमीर आपमी की need को satisfy कर रहा है, the purpose of marketing is to generate customer value at, simple सा point, ऐसा कोई भी काम, चो customer satisfaction के लिए हो रहा है, that is what called marketing philosophy पर कर रहे है, क्या कर रहे है, marketing philosophy, अभी धीर धीर तो मैं compare समझ में आएगा, क्या होने वाला है, दूफरा point, the product concept, sir, अभी उपर तो बात की थी, innovate कर रहे है, product को, तो क्या थी, marketing, क्या थी, marketing, क्यों, क्योंकि वो customer की need के according लिए हो रही है, customer को satisfy करने के लिए हो रही है, again, product concept क्या कहता है, confusion के साथ, customer started looking for product which were superior in quality, हा, हर customer क्या चाहता है, अच्छी quality, उसकी अच्छी performance और अच्छे features, does product improvement, हमने product क्या किया, improve and became the key to the profit maximization of a firm, बस मुझे वाब बताओ, इसमे ऐसा क्या है, जो तुम्हें marketing में ही मिला था, बस तुम्हें एक चीज़ रूणनी है, एक ही चीज़े वो, बाकी सब तो, अरे, सर, ये सब कुछ तो उपर marketing में में नि point डाल दिया है क्या, कि profit maximization, जो किसके काम होता है, sales का, यानि कि, जब भी question में, वही सब बातें आ जाए, सारी बातें सेम हो, बस एक line लिख दी हो, सब कुछ क्यों किया जा रहा है, customer की need को satisfy करने के लिए, that is what called marketing, और जब वो same कहानी आ जाए, पूरी और बस इतना लिखा हो कि company को profit maximize करना है, that is what called product concept, लेकिन interesting बात अभी भी क्या है, product को design करके मुझे अच्छा profit कमाना है, innovate करके profit कमाना है, customer की need के लिए innovate नहीं कर रहा हूँ, अपने profit के लिए innovate कर रहा हूँ, अपने profit के लिए, अच्छा, ये बताओ, और कोई company carrier, कि हमारा target है, कि हम customer की need को भी satisfy करना चाते हैं, और सासा अपना profit बढ़ाना चाते हैं, इसका मतलब, उसकी philosophy का है, दोनों चीज़ों की है, किसकी marketing की भी है, और sales की भी, product की भी है, marketing में भी क्या product को design किया गया था, हाँ, क्या product concept के अंदर भी product को design किया जा रहा है, हाँ, लेकिन अंतर क्या ढून पा रहे हो तु है कि हमारा profit maximization हो सके, क्या रहा है, प्रोड़क्ट को design ऐसे करो, फिर बही पार धार सुन ले ना, मैं अभी confused होने वाला है, product को ऐसा design करो, कि customer खरीदे, यानि कि हमारा सामान BK, company को क्या हो profit, क्या बोल रहे है, क्योंकि focus कहां पर है, product को बनाने में, features पे, future अच्छे होँगे, BK का is what called product, future अच्छे होँगे, customer satisfied होगा, customer satisfaction मिलेगा, marketing, तीसरा, future बहुत अच्छे है, लुकाओं कि या दो соглас है सब्सक्राइए छाल ला जा किसे प्रोड़क्त का बनाने से किya gonna पड़ता है उसका किया पूरता है कि करें पड़ता है कि कस्पर को कि इअ किस्कमर को हमें टीडियों ने कि एड देनी पड़ती है हमें एह रोको तो तीवी पैड देने पड़ती है, डिसकाउंट देना पड़ता है, ऑफर देना पड़ता है, एड देने पाद भी भी था, तुम्हें अड बे क्या बताया अपने फीचर्स तब भी नहीं भी रहा, हाभई, क्या करना पड़ेगा तुम्हें, सेल्स पृमोशन की टेक्निक उ दिने पड़ेंगे जिससे की वो सामान को पर्चेस करें एंद इस इस वाट थर्ड कॉंसेट से कहते हैं दा सेलिंग कॉंसेट कॉंपर्टीशन अमंग सेलर्स क्या वही सारे कॉंपर्टीटर है हास जो कितरे भी अच्छा प्रोड़क बना लो के लिए क stalंधे हैं तुब मैं क्लाइव जिनी मारूती थर्ड क्लास कार है यह वही समझ सकता है जिसने क्या क्या मेंатив होगा वह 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 अगर बैठ गिया वा पर दो बुलेगा कि मैं किसे साइकल क्लास कार हो है है ना हम ने को बोला वह गरीबों के लिए है क्या मारूती है हम कंवे ना वScott की लिए कोई बीन सट्टिसटक्शन गरीबों की कॉन कर रहा है मारूती ऊ But तो वह भी दॉनों ही काम कर रहे हैं मार्केटिंग कोंसेप्ट में दूफरा दॉनों ही हर अपने प्रोड़ेट को क्या करते हैं हर कंपणी अपने फ्रोड़ेक्ट को बार बार क्या करती है डीड आया तो हमें डिजाइन बदला सैटिस्पेक्शन के लिए मार्केटिंग डिजाइन बदला जिससे भिके प्रोड़क्ट अच्छा डिजाइन बदलने के बाद भी करी डिसकाउंट दो तो हम क्या रहे हैं कॉंपटिशन बहुत सारी कारे हैं तो ऐसे में क्या करना पड़ेगा दा प्रोड़क्ट क्वालिटी अविलेबिलिटी डिड़ नॉट एंशूर्डा सर्वाइवल लें दा ग्रोथ क्या बात है तो मार्केट में लेके बैठे हो प्रोड़क्ट तब भी नहीं बिक रहा है तो the firm because the large number of sellers क्या कर रहे है selling हर बंदा क्वालिटी प्रोड़क्ट बेच रहा है तो selling concept क्या कहता है buy hook और buy hook बिकना चाहिए इसके आगे लख लो क्या sales promotion sales promotion techniques सब लोग अच्छा प्रोड़क्ट मेच रहे है भाई सब प्रोड़क्ट कॉंसेट पे काम कर रहे है इसका मतलब क्या यह है सब का बिक जाएगा प्रोड़क्ट नहीं किसका बिकेगा जो किस concept पे काम कर रहा है selling concept and what is selling concept what is selling concept discount देकर बेचो competitor 10% दे रहा है लो हमने दिया 20% तो मैं देखा हो को यतने भी showrooms में आते हो हर जागे लिखा हो था 20% discount 30% discount आरे क्यों लिख रहे हो भई कि आप क्यों लिख रहे हो क्योंकि आप कॉंसे concept पे काम कर रहे हो selling concept की बेचो बड़ा बिक वैसी नहीं बिक रहा है बेचो इसे ठीक है कितने concept पूचुके है तीन फूर्थ इसे कहते है production concept दुखा फिर से confusion आने वाली है अचाब सुना फिर से product बनाना कौंसे concept product क्या जीनियस लड़का जीनियस लड़का कोई भी नहीं यह जब तक सापने कुछ युड़ेगा नहीं product बनाना कुछ नहीं है product इसलिए बना रहे है की बिके इसलिए बना रहे है की बिके product इसलिए बना रहे है satisfaction मिले बहुत अच्छा बनाया सब अच्छा बना रहे है लेकिन हम discount देंगे इसे क्या बोलेंगे selling concept अब हमारे production concept what is production concept अच्छा यादे वैसे तुम्हें पढ़ाओ पढ़ाओ का what is production output है ना क्या output है तुम लोग कभी Pepsi पीने Pepsi Coca Cola थमसा पीने के लिए मार्केट में यह बताओ सबसे आओ तो मार्केट में क्या चीज़ मिलती है अवलेबल के हर समय कभी भी जाओगे तो कौन सा ऐसा प्रोडेक्ट है जो हर से मार्केट में अवलेबल है अरे फिर कोल्डरिंगों वैसे पुछ रहा हो या तीन वैसे कौन सी कोल्डरिंग तो इस जादा अवलेबल होती है हर जगे लिए डिशाइड गर लो ह को की पेफिसी है दौनो व्लेबल्ड थमसब इतनी नहीं मिलती बतलब अच्छा ठीक है अजा चिप्स की बात करें तो कॉल से चिप्स सबसे जाता हर जागे मिलती है कुर कुरे और लेज की बात कर सकते है लेज तो हर जागे मिलता है कुर कुरे भी मिल जाता है हर जागे ठीक है तो देखो भई availability and low price of the product ensure increased sales and as such the survival and the growth of the firm अब मुझे बता हो ऊपर की बातों में उस बातों में क्या अंतर रहा है यह सिर्फ एक ही पहां बोलो यहां पर अगें मैं बता दू यह price important नहीं है इस में पॉइंट है वो है availability क्या जीज वापी साथ है यह भी शांदार पफबेश दरी है पहला पॉइंट कर रहे हैं प्रोड़क्ट को डिजाइन कर रहे है इस तरह से की कस्टमर खरी दे क्या हूं क्या बोलो ना क्या कौन से कौन सी सोच प्रोड़क्ट को ऐसे कर रहे है कर अच्छा हम प्रोड़क्ट को ऐसे डिजाइन कर रहे हैं कि बिजाएन Selling Concept यूज करो अच्छा हमने Product को डिजाइन किया Customer की नीट के गॉड इंग ली संतो रताओ हमने Product को डिजाइन किया तौने चीज हम कर रहे हैं तृसरा हम Product को डिजाइन कर रहे हैं Discount भी दे दिया सुनो सुनो Customer लेने के लिए पहुचा Market and Product Available है सिर्फ एक इसका मतलब कंपरी ने किस concept पे काम नहीं किया Production concept कहता है कि जब customer पहुचे ध्यान देना बहुत ही interesting बात है यह यह बताओ Order Processing जो थी वो क्यों की की थी टाइम से क्यों की customer आया वो बोल रहा है Uncle लेज दो अंकल बोरे बेटा लेज तो है अच्छा अंकल जी क्या है कुरकुरे लोगी देतो तो कुरकुरे क्यों बिग गया किस concept पे काम कर रहा है वो What is production concept अरे produce करो यार धंक से यार Market में माल भरा रहना चीए हमारा तो बताता हूँ आज से 15-20 साल पहले कुका कोला को थमसब को यह सब लोग ना दूसरे concept पे काम कर रहे थे अक्यली पेपसी थी जो इस concept पे काम कर रही थी क्या concept आप कभी भी कहीं भी चले जाओ आपको N Numbers में बुटल हबेशा रखी हुई मिलती थी पेपसी को उसका मानना था जो मार्केट में होएगा वही भी केगा जब कस्वार के अंदर आग लगी हुई है कोल्डरी पीने की और उसे ऐसे में पहले अगर उसका बने की नहीं कोक चाहिए नहीं मिली थमदब चाहिए वो भी नहीं मिली साथ में जोड़ दिया लो प्राइस ठीक है वो ठीक है लो प्राइस होगा तो भिग जाएगा लेकिन में हम क्या बोल रहे है अविलेबिलिटी की बात हो रही है यह आपर तो थर्ड पॉइंट होगे हमारा फोर्थ क्या होगे अविलेबिलिटी की लास्स पॉइंट दा सोइटल मार्केटिंग कॉस्सेट ले क्या कहता है यह कहता है सोचल प्रॉब्लम्स लाइक अन्वारमेंटल पॉल्यूशन हाब एक कंपनी का करी में अन्वारमेंटल फ्रेंड ली प्रोड़क्ट बनाऊंगी मतला कॉसे कौश सेट पे काटे जा रहे हैं पहले पेढ को तुम्हें आप और बांबे में भी हला हुआ था जबात को लेकर में डाय कि वह में आट जिए गए तो कंपनी वो जो मेंड्व बना रही है उसने पहले प्रिपोजे रखा कि हम पहले तने पेढ कहीं लगाएंगे उसके बाद यहां पेढ तेसला के मालिक का इलोन मस्क वो पागल आदमी है उसने इलेक्टरिक वहिकल उसने बनाए उसने ऐसा कुछ काम कर रहा है कि आने वाले टाइम में तुम लोग जितने जैसे यहां से अमेरिका पहुषते हैं जितने खर्चे में उतने में कहां पहुंचाओगे चांद पर जो रोकेट जो भी मिसाइल होती जाती थी उपर तक वहीं पर वह बरवाद हो जाती थी तियाने रिसूर्स क्या ह विश्ट यह पागल आदमी इसने कभी साइंस भी नी पड़ी थी इस पागल के दिमांग में एक स्थी सेट हो गई देश के रिसूर्स इस वर्ल्ड के रिसूर्स इसको बचाना है उसने प्लैन किया कि मैं एक ऐसा रॉकेट बनाओगा जो जाएगा वहां पर छोड़कर वा बहुत इनुवेटिव टास्क किया है और एंवियरमेंटल जोब कहते हैं एंवियरमेंट प्रोटेक्शन के लिए सब कुछ किया आफ ने तो यानि वह कंपनी किस कॉंसेट पर काम कर रही है सोसाइटल कॉंसेट पर इविल इंफलेशन को कम करने के तरीके ढूड़ना इट जरूरी है स्ट्रॉंग होने पहले हमने क्या पड़े थे फंक्शन्स ऑफ मार्केटिंग टोटल कितने थे पहले इन जनरल दो पांच एक एक और तीन हमें पहला आइडेंटिफाइग गैदर करो इंफॉरमेशन और एनलाइज करो मार्केट को फिर मार्केट की प्लैनिंग क करो मार्केट की प्रांदि में सम आता है फिर पहले पांच जो है पहला क्या प्रोडेक्ट कि डिजाइन इस टेड़एशनन ग्रे इंग पैकेज़ींग लेबलिंग ड्रेंदिंग करना है और कस्पर सर्वेसेस फिर सिर्ष प्राइज़िंग सेट करो फिर प्रमोशन की टैक order processing again कैसे inventory control and order processing फिर क्या है transportation already around transformationmad werehouse अच्चा philosophy क्या होती है कि company क्या सोचते हुए wat business कर रही है how fast company product के बारे में design re design research कर रही है क्या सोच कर customer का satisfaction इंपोर्ट्न पॉइंट कया है customer का satisfaction बास दूफरा company product को design कर रही है बड़िया तरीके से जिससे कि क्या हो सके sale क्या product concept sale की बात और यह खाली है अब ही सब लोग अच्छा product बनाते हैं सब selling concept पर काम करते हैं लेकिन मेरा माल बिक नहीं रहा बिकने के लिए selling concept discount ठीक है फिर हमने का किया अच्छी customer की नीट के कोड़िंगी product भी बनाया हमने customer मतलब वह आराम से बिक जाए easily saleable हो वह भी कर दिया फिर हमने तीसरा point discount भी दिया लेकिए अभी माल नहीं ऐसा नहीं बोलना है बत्तमीस लेकि क्या बोल रहे है जब customer आया माल लेने के लिए तो माल मार्केट में available ही नहीं था तो availability कौन बोलता है production concept और last point company को चाहिए कि वह environmental friendly product बनाए machine यूज करे क्या देश को employment दे एन ओल हाँ अब हम आते हैं यहाँ पर कि जो हमारी marketing है यह बताओ यह marketing के बारे में है sales के बारे में यह जो भी अब यह पढ़ने जा रहे है अब यह चार पॉंट देशा में देखाए जा रहे है marketing के फिलोसफी मार्केटिंग के फंक्शन और यहां पर हम बात कर रहे हैं marketing के features हाँ भी फीचर्स क्या marketing के फिर समझता समझते हैं अभी अभी मैंने कहा था पहला पॉंट मैंने क्या रखा था customer का satisfaction या तो उसको satisfy करो या उसकी need को समझो पहला point customer की need and wants के हिसाब से ही product को बना जाता है marketing का पहला feature हमेशा customer की need या want के हिसाब से ही product को क्या की जाता है ठीक है पहला point देखना फिर से need and wants को समझना यह किसका गाम है marketing का point number two customer की need यह चंडिगड के लोगों की need और भटेंडा के लोगों की need क्या एक जैसी होई की no doubt यहां का customer जादा खर्चा करता है as compared to वहां के lavish lifestyle को जीने में है यसे कि हम बात करें चंडिगर city के अंदर जिसको देखो सब लोग जेमिंग है सब कुछ कर रहे होते हैं पाटी बाटी सब कर रहे होते हैं लेकिन बटेंडा या बैक्वर्ड एरियास के अंदर इतना culture नहीं है हम क्या बोल रहे है क्रियट्न k kids करती ए ख्रीम क्रिय爾 करती यह वी मार्केट जहांपर की आपने product को offer करेगी क्या करने के लिए बेळेशने के लिए मिदैा इसा प्रोडेक्ट जो अभी तक था ही नहीं इंडिया में अद्र दुन्या नीता एक अन्परी ने प्रोड़़ट्ट्ट बना या मार्केट जो तुम्हें पता ही नहीं तुम्हें क्या चाहिए वो तुम्हें देती है शायद मैंने पहले बताया होगा एपल का जो मालिक था कौन स्टीव जॉब्स उसने पहली बार आइपेड बनाया तो लोगों ने उसे बोला कि यह कर्सक्समर की दिमांड तो थी नहीं तो उसने बहुत अच्छी बात बोली थी उस स्टेटमेंट के असाथ उसने स्टेटमेंट दिया था उसने कहा था कर्सक्स Алеश्का च्टाइए घट सांञेंट कम वार्ज यृट भी उडएंगे तो एक पागल आदमी रहा होगा जिसने सोचा होगा और उसने लोगों को क्या किया रिलाइस कराया उसका मार्केट ढूंडा अ कम्प्लीट ओफर फॉर अ प्रोड़क्ट और सर्विसेज फीचर्स प्रोड़क्ट का साइज क्वालिटी टेस्ट एट सेक्टरा अट दा सर्टेन प्राइस एवलेबल अट दा आउटलेट उसकी नीड के प्रोड़क्ट को वहां तक पहुंचाना क्या बोल रहे हैं मार्केट को क्रियेट करना जहाँ पर कुछ नहीं बिखता था वहाँ पर आप प्रोड़क्ट को ले गए बेशने के लिए हाँ कस्टमर वैल्यू क्या था कस्टमर की सेटिस्टेक्शन जो कहती है अब प्रोड़क्ट विल बी पर्चेस्ट अल्ली इफ इट इस परसीवड तो बी गिवन ग्रेटर बेनिफिट अचा मार्केटी का में कौन सेप्ट ही है क्या कस्टमर सेटिस्टेक्शन फिर एक्सचेंज मेकेनिजम जब प्रोड़क्ट मार्केट में पहुँच जाएगा तो कस्टमर कब खरीदेगा कब खरीदेगा उसको डिसकांट मिलेंगे सेटिस्टेक्शन मिलेगी तब जाके वो प्रोड़क्ट खरीदेगा बतले में क्या देगा आपको पैसा मतलब एक्सचेंज होएगा तब इन्डी विज्वल बायर या सेलर ऑप्टेंड एट दे नीड एंड वांट्स क्या पूरी होएंगी तब जाके वो क्या करेंगे एक्सचेंज करेंगे देखना इस चार पॉइंट थे हमें इन चारों को लाइनप कर रहा हूं इन चारों में है क्या के तो पॉइंट निट क्या बोला सिट्रैंट निट बना अपने पास रखो गज़े तो तो नीगुष नहीं वाला उसको माकेट तक पहुंचाना मतलब क्या होगा उसके अंदर माकेट पहुंचाने में पहला पी क्या था सिप्रोडक्ट को बनाना as per customer की बतलब customer satisfaction के accordingly फिर price fix करना भी सिमा गया need and wants और customer value की basis फिर वहां तक पहुचाने के promotion था ना promotion promotion भी क्या था need को realize करवाना need को realize करवाना क्या करना need को realize करवाना फिर वहां तक पहुचाना है वो क्या हो गया creating market को create करना इसके दो दो चीज़े लगेंगी एक तो promotion और दूसरा क्या प्लेस promotion और प्लेस यह दौनों चीज़े मिलगे क्या करेंगी market को create करेंगी क्यों promotion करोगे तो वहां फे demand आएगी वाइस ना हमारे पास भी बेज़ दो यह product market तक product को पहुचा दिया गया क्या बोला market क्या किया create पहले दो पॉइंट जो है वह पहले दो पॉइंटों से related होगे कौन से price प्रोडक्ट और प्राइस फिर market offering क्या बोल रहा है promotion और promotion और place के through वहां तक market को create करना अब market पे सामय ना के रख गया अब exchange mechanism करना है जो कौन करता है promotion क्या करता है यह offer देता है जिससे कि लोग आते है और आपके product को खरीदते है ध्यान देना इन चारों पी से ही बना है क्या इन चारों पी से बना है फीचर किसका marketing का कुछ चारों मिला की होना है यह और क्या होना है पहला point हब पहला point product ऐसा बनाओ उसके price ऐसे रखो पहले बाद तो product ऐसा बनाओ customer satisfaction मिले प्रोडक्ट के price ऐसे रखो उसकी need और want के accordingly को need और want किसमें धियाद है demand किसे relate होता है price से तो हमें पहला point क्या मुला customer के satisfaction के हिसाब से product को बनाओ उसका price fix करो उसकी need और want के हिसाब से फिर उसके pass तक पहुचाओ market offer करो और फिर बेशने के लिए क्या करो exchange mechanism यूज करो जिसे की प्राइज दूसरे उपपर दाल दो price क्या होगा price क्या होगा need and wants के accordingly के determine होते है price तीसरा क्या इसे डाल दो place वहां तक पहुचा नेंगे जब पहुचाएंगे तभी तो market create होगा और last इसे डाल दो क्या place के बाद promotion promotion करेंगे तो क्या होगा exchange होगा यह best रहेगा पहला क्या बन गया इसके आपसे product दूफरा क्या बन गया price तीसरा क्या होगया place और last क्या होगया ठीक है तो इसके बाद हमारा पहला topic जो सबसे important topic है philosophy और function इन मेंसे अगर question आएगा तो most probably बच्चा नहीं कर पाता है I hope कि यह तुमारे तीनों के तीनों clear हो गए होईंगे अब बाकी जो remaining बचा है यह सब हमारा next class पे खतम हो जाएगा thank you